नमस्कार, आपके साथ मैं हूं रोहित कुमार, आप News4Nation पर हैं। खबर Lalu Yadav के bihar आने के साथ ही bihar की राजनीति जो है एक बार फिर से एक्टिव मोड में आ गई है। patna आते ही Lalu Yadav ने जहां देर रात RJD के बड़े नेताओं के साथ मीटिंग की, तो दूसरी तरफ अब इस बात की खबर है कि आज Lalu Yadav की तरफ से जो है राज्यसभा सीट के लिए दो प्रत्याशी के नामों का ऐलान हो सकता है। ऐसे में इन सीटों पर जाएगा कौन, इसको लेकर के जो है चर्चा बनी हुई है। एक तरफ Misa Bharti के नाम तय हो चुका है, तो दूसरी तरफ कपिल सिब्बल का नाम सामने आ रहा था, लेकिन उन्होंने निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर उत्तर प्रदेश से समाजवादी पार्टी के समर्थन से जो है नामांकन कर दिया है, तो उनका पत्ता कट चुका है। अब देखना होगा कि अब दूसरा प्रत्याशी कौन बनता है जो कि राज्यसभा के चुनाव में RJD की कोटे से जाने वाला है। बाबा सिद्दीकी का नाम रेस में सबसे आगे चल रहा है, लेकिन इसी बीच में एक नया नाम जो है वो फयाज आलम का है। ये बिस्फी से विधायक रह चुके हैं और पिछले विधानसभा चुनाव में उनको बीजेपी के हरिभूषण ठाकुर बचौल ने बिस्फी विधानसभा सीट से चुनाव हरवाया था। जाहिर तौर पर Lalu Yadav के बेहद करीबी है, उनका मेडिकल कॉलेज है उस इलाके में और वहां पर उनकी बड़ी पकड़ मानी जाती है। संपन्न व्यक्तियों में उनकी गिनती होती है राजद के अंदर में। ऐसे में फयाज जाएंगे तो बाबा सिद्दीकी का क्या होगा, इस पर भी जो है नजरें बनी हुई हैं। इस पर भी जो एक तरीके से कहें कि राजनीतिक जानकार कह रहे हैं कि Lalu Yadav अंतिम वक्त में निर्णय लेंगे। तो आज का वो दिन है जब Misa Bharti के साथ में दूसरे नाम का ऐलान हो सकता है और नॉमिनेशन की प्रक्रिया भी जो है वो शुरू कराई जा सकती है, क्योंकि नॉमिनेशन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, वक्त बहुत कम बचा हुआ है। एक तरफ जहां बीजेपी में कौन जाएगा इस पर अभी भी संशय के बादल हैं, तो आरसीपी सिंह के नाम पर भी संशय है। हालांकि आरसीपी सिंह के तेवर से साफ लग रहा है कि आरसीपी सिंह को लेकर के अब नीतीश कुमार ने उपेंद्र कुशवाहा और ललन सिंह को मना लिया है और अब आरसीपी सिंह ही राज्यसभा जाने वाले हैं। हालांकि इस पर भी आधिकारिक मुहर नहीं लगी है। bihar में पांच सीटें खाली हुई हैं जहां पर चुनाव होने हैं राज्यसभा के। इन सीटों में दो सीटें जो है वो जा रही हैं बीजेपी को, दो RJD के खाते में जाती हुई नजर आ रही हैं, जबकि एक सीट जो है वो जदयू के पास जा रही है। और ऐसे में लड़ाई की वजह भी यही है क्योंकि जदयू के पास सीट एक है, दावेदार बहुत हैं, तो RJD में भी दो सीटों के लिए दावेदार बहुत हैं और उसमें भी एक सीट पहले से ही Misa Bharti के लिए रिजर्व कर दिया गया है। Lalu Yadav जो है आज इन चीज़ों का ऐलान करने वाले हैं। इसके पहले Lalu Yadav जब दिल्ली से पहुंचे तो उन्होंने मीडिया से दूरी रखी। patna आने के बाद भी वो मीडिया से बिल्कुल दूर नजर आए। बताया जा रहा है कि Lalu Yadav जो है जब प्रत्याशी के नामों का ऐलान करेंगे या फिर अधिकृत करेंगे किसी व्यक्ति को जो नामों का ऐलान करेगा, उसके बाद ही जो है वो कुछ कहेंगे। डॉक्टरों ने Lalu Yadav को जो है bihar आने की अनुमति दी, जिसके बाद वो बीते बुधवार को जो है शाम के वक्त में patna से दिल्ली से patna पहुंचे और उसके बाद वो सीधे अपने आवास पर पहुंचे, जहां पे RJD के बड़े नेताओं के साथ उनकी मीटिंग हुई है। साथ में उनकी बेटी Misa Bharti भी थी जो कि राज्यसभा से सांसद हैं और उनका भी कार्यकाल इन पांच राज्यसभा सीटों में से एक सीट में खत्म हो रहा है। जाहिर तौर पर अब देखना होगा कि bihar में Lalu Yadav का फैसला क्या होगा, क्योंकि bihar में लगातार जो है राज्यसभा सीट को लेकर के वो स्थिति बनी हुई सब तमाम दलों में कि एक अनार और सौ बीमार जैसी कहावत चरितार्थ हो रही है।
अब देखना होगा कि जाएगा कौन, क्योंकि बाबा सिद्दीकी का नाम तेजस्वी यादव के हिसाब से सबसे आगे नजर आ रहा है, तो दूसरी तरफ जो है फयाज आलम जो है उनका नाम भी अब bihar में सुर्खियों में है और कहा जाता है कि Lalu Yadav की ये बेहद करीबी है और Lalu Yadav को बुरे वक्त में फयाज का खूब साथ मिला है। अब देखना होगा कि राज्यसभा जाता कौन है, नजरें इसी पर टिकी हुई हैं। लेकिन bihar में सब कुछ जो है वो गर, एक तरीके से कहें कि फिलहाल जो माहौल है राजनीति का वो गर्म बना हुआ है। अब देखना होगा कि Lalu Yadav राज्यसभा किसको भेजते हैं, क्योंकि ऐलान आज संभव है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, नमस्कार।